नमस्कार दोस्तों, Pranav's mom में आप सभी का स्वागत है। आज की रेसिपी आपके बेबी के वेट को इंक्रीज़ करने के साथ ही इजी टू डाइजेस्ट भी है। इसे हम दो तरीके से बनाकर तैयार करेंगे। दोनों ही खाने में बहुत टेस्टी और हेल्दी है। बनाने में कुछ बातों का ध्यान आपको रखना होगा। चलिए शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं रेसिपी को। रेसिपी बनाने के लिए हमने यहाँ पर लिया है ब्रेड के जो कॉर्नर्स हैं उनको आप चाहें तो पूरा ब्रेड भी ले सकते हैं। मेरे पास ये कॉर्नर्स रखे हुए थे, इसीलिए मैंने इनका यूज़ किया है। तो ये जो कॉर्नर्स हैं वो ज़्यादा पुराने नहीं लेना है, ये एक से दो दिन पुराने ही हैं, तो इनका यूज़ मैं कर रही हूँ। इनके छोटे छोटे टुकड़े हमने कट कर लिए हैं और एक कढ़ाई में घी गरम कर लिया है और उन्हें अच्छे तरीके से हम फ्राई कर लेंगे। आप चाहें तो इसे तेल में भी फ्राई कर सकते हैं या फिर आप शैलो फ्राई भी इन्हें कर सकते हैं कम घी में। तो इस तरीके से इन्हें अच्छे तरीके से फ्राई कर लेना है। यदि आप पूरे ब्रेड का यूज़ करते हैं तो उसको भी छोटे टुकड़ों में काट कर ही फ्राई कीजिएगा ताकि वो अंदर तक अच्छे तरीके से पक जाए। तो इन्हें अच्छे से हम फ्राई कर लेंगे और फ्राई करने के बाद इन्हें हम एक बर्तन में अलग निकाल कर रख लेते हैं। अच्छे से इन्हें हम निकाल कर रख देंगे। जब ये ठंडे होंगे तो इनका यूज़ हमें करना है। अब जो हमारा घी बचा है उसमें थोड़ा घी कम कर लेते हैं और इसमें हम डालेंगे हम कुछ ड्राई फ्रूट्स जिन्हें हम फिर से रोस्ट करेंगे। तो यहाँ पे मैंने मखाने लिए हैं, उनको भी छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ कर लिया है। उसके बाद ले लिए एक बादाम और उसके बाद हमने यहाँ पे अखरोट का एक टुकड़ा लिया है और यहाँ पर हम ले लेते हैं दो पिस्ता भी। ड्राई फ्रूट की क्वांटिटी आप अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हैं। यहाँ पे हमने खारक को भी ऐड कर दिया है। खारक को हमने छोटे छोटे टुकड़ों में काट करके डाला है ताकि इसे अच्छे तरीके से रोस्ट किया जा सके। यहाँ पर आप ड्राई फ्रूट जो चाहें वो ऐड कर सकते हैं। जो भी ड्राई फ्रूट आप डालना चाहें वो डाल दीजिए, सिवाय आपको किशमिश के अलावा ऐड करना है सारे ड्राई फ्रूट, क्योंकि किशमिश को हम ग्राइंड नहीं कर सकते हैं, आगे जाके हमें इसे ग्राइंड करना है। तो ड्राई फ्रूट हमारे रोस्ट हो चुके हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे हम ब्रेड को इस ग्राइंडर में ऐड कर देते हैं। उसके बाद जितने भी ड्राई फ्रूट हमने यहाँ पे रोस्ट किए हैं उन्हें भी ठंडा करके हम यहाँ पे इसमें ऐड कर देंगे और इनका अच्छा सा बारीक पाउडर बनाकर तैयार कर लेंगे। इस रेसिपी में आप पाउडर को आठ दिनों तक स्टोर करके भी रख सकते हैं। तो इस रेसिपी को आप स्टोर करने के लिए एक एयर टाइट कंटेनर का यूज़ कीजिए। इसे दो तरीके से बनाया जा सकता है। सबसे पहले आप दूध ले लीजिए। तो दूध को आपको बॉईल कर लेना है। दूध में आप थोड़ी सी शक्कर या फिर मिश्री पाउडर ऐड कर सकते हैं। उसके बाद जब दूध बॉईल हो जाए तो आपको ऐड कर देना है पाउडर। तो जितना रिक्वायर कंसिस्टेंसी आपको तैयार करनी है रेसिपी को, उतना ही पाउडर आप ऐड कर लीजिए। यहाँ पे एक कप दूध में मैंने दो चम्मच भरकर पाउडर को ऐड किया है। तो इतनी कंसिस्टेंसी का मैंने बना लिया है। इसे थोड़ा सा हम एक से दो मिनट के लिए बॉईल कर लेते हैं तो हमारी रेसिपी बनकर तैयार हो जाती है।
तो इस तरीके से हम इसे बॉईल कर लेना है और यहाँ पर हमारा जो प्यूरी है वो तैयार हो चुका है। अब हम यहाँ पर एक बाउल में थोड़ी सी फ्रेश मलाई लेंगे। ध्यान रखें कि मलाई आपको फ्रेश ही यूज़ करनी है क्योंकि बच्चों का खाना हम बना रहे हैं। तो मलाई को अच्छे से मैश कर लेते हैं, अच्छे से फेंट लेंगे ताकि उसमें कोई भी लम्स ना रहे, तो बच्चों को बिल्कुल पता ना चल पाए कि हम उन्हें मलाई जो है प्यूरी में ऐड करके खिला रहे हैं। तो अच्छे से हमने मलाई को मिक्स कर लिया है। अब हमने जो प्यूरी बनाई है वो इस मलाई में ऐड कर देंगे और इस तरीके से आप बच्चों को हेल्दी जो फूड है वो टेस्ट के साथ बनाकर खिला सकते हैं। तो इस रेसिपी में आप एक तरीके से इस तरह बना सकते हैं और एक अगला तरीका हम आगे देखते हैं। तो आपको जो पसंद आए उस तरीके से आप बच्चों को बनाकर खिला सकते हैं। तो इसे अच्छे से हम मिक्स कर देते हैं और हमारी रेसिपी बनकर बिल्कुल तैयार हो जाती है। तो देखिए कितनी बढ़िया हमारी रेसिपी लग रही है। यदि अभी इसी अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब करके रख लीजिए, क्योंकि ऐसी वीडियो हम बनाकर आपके लिए लाते हैं। अब दूसरी रेसिपी देखते हैं। तो उसके लिए हमने यहाँ पर दही का यूज़ किया है। दही भी आपको फ्रेश यूज़ करना है क्योंकि पुराना दही यूज़ करते हैं तो वो खट्टा हो जाता है, जो बच्चों को बिल्कुल पसंद नहीं आएगा। उसे अच्छे तरीके से आपको फेंट लेना है ताकि उसमें बिल्कुल भी लम्स ना रहे, बिल्कुल वो स्मूथ हो जाना चाहिए। तो अच्छे से फेंटने के बाद इसमें हमें डाल देना है हमारा तैयार किया हुआ पाउडर। तो जितना दही आप लेते हैं उतना ही पाउडर आपको डाल देना है। यहाँ पे मैंने तीन, दो से तीन चम्मच के आसपास दही लिया था और उसमें एक बड़ा चम्मच भरकर जो पाउडर है उसका यूज़ किया है। तो यहाँ पर आप कंसिस्टेंसी अपने हिसाब से मेंटेन कर सकते हैं। थोड़े से मसाले ऐड करेंगे, भुना जीरा पाउडर, थोड़ा सा काला नमक डाल देंगे और थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर डाल देंगे। इन सभी को अच्छे से मैश कर देंगे, मिक्स कर देंगे, अच्छे तरीके से मिला लेंगे और हमारी जो ये रेसिपी है बनकर फटाफट से तैयार हो जाती है। इसमें बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है, नो गैस रेसिपी है, बहुत ही बढ़िया लगती है खाने में भी। तो जो आपके बच्चों को ज़्यादा पसंद आए उस तरीके से आप बनाकर खिला सकते हैं। तो चलिए आज के लिए इतना ही, तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। Stay safe, stay healthy and please do subscribe the channel. Tata, bye bye, stay safe.